हेलो स्टुडेंट्स आज के इस वीडियो सेग्मेंट में हम स्टार्ट कर रहे हैं NCRT एग्जांपलर प्रोब्लम जो की MCQs प्रोब्लम है उनको और यह जो मैंने किशन सेट उठाया है यह एवर ग्रीन जो आपका किशन बैंक है क्लास 12 के लिए वहां से लिया है और आज के इस वीडियो में हम chapter 1 जो की है आपका relation and functions उसके MCQs को solve करेंगे तो चलिए वीडियो को start करते हैं वीडियो की बाउनाओं में खोने से पहले वीडियो को like कीजिए अपने friends के साथ इसे share भी कीजिए और अगर आप इस channel पर नए हैं तो इस channel को subscribe जरूर कीजिए तो चलिए वीडियो को start करते हैं जो first question है, first question में इसने बोल रख है let R be a relation on the set N, यहाँ पर capital N किसको represent कर रहा है, set of natural number को define by NRM, okay, if N divides M, जो relation है, वो finally हमको क्या दरख है, इसने statement form में, जो N है वो M को divide कर रहा है, मतलब M upon N format है, okay, तब यह relation किस type का होगा, reflexive होगा, transitive होगा, symmetric होगा, इन तीन में से कौन सा होगा, okay, अगर तीन होगे तो हम बोल देंगे कि C option इसका right होगा, equivalent, वो relation हो जाएगा, तो उसके लिए सबसे पहले, reflexive के लिए condition क्या थी, reflexive में कोई भी element हम लेते हैं, तो उसका खुद से relation बन जाना चाहिए, अगर मैं बात करूँ 2 की, तो 2 को मैं 2 से divide कर पाऊंगा, क्या बिल्कुल कर पाऊंगा, okay, ठीक है, इसका मतलब यह reflexive तो है, reflexive तो आ रहा है, okay, ठीक है, बात करूँ मैं symmetric की, अगर मैं 4 को 2 से divide कर देता हूं, okay, बिल्कुल कर पाऊंगा, ठीक है, यानि यह चीज set से belong, उसे relation से belong कर रही है, तो इसका symmetry मतलब 2 को मैं 4 से divide कर पाऊंगा, क् नहीं कर पाऊंगा, ठीक है, इसका मतलब symmetric नहीं है, तो not symmetric, अगर मैं बात करूँ, तीसरे वाले की transitive की, तो उसके लिए क्या था, अगर मैं 8 को 4 से divide करता हूं, बिल्कुल हो रहा है, okay, और 4 को मैं किसी तीसरे number suppose 2 से divide कर रहा हूं, okay, तो क्या मैं इस 8 को 2 से divide कर पाऊंगा, यह तो possible है, 8 2 से divisible है, okay, तो यह transitive हुई है, यानि तीसरा है, पहला है, और दूसरा नहीं है, तो कौन सा रहना चाहिए, reflexive है, transitive है, but not symmetric, D option इसका right होना चाहिए, okay, next देखते हैं, second में क्यावल रुख इसने, let L denotes the set of all straight lines, जो L है, वो straight line का set है, capital L, okay, और आपको relation इसने define कर रख है, L, R, M, if and only, if L is perpendicular to M, okay, कोई एक line है, L, जो की M पे perpendicular है, तो relation R कैसा होगा, reflexive के लिए, खुद का खुद से relation, मतलब कोई मैं एक line लू, L, और वो relation को satisfy करे L के साथ, ठीक है, यानि यह जो line है, यह perpendicular है, किस पे perpendicular है, खुद पे, तो कोई भी अगर एक line है, तो वो खुद पे तो कभी भी perpendicular नहीं होती है, okay, ठीक है, तो पहला तो होगा नहीं, इसका मतलब यह तो cancel हो गया, बात करूँ मैं, दूसरे वाले की B option की symmetric की, तो अगर एक line, इस line पर perpendicular है, सपोज यह line L है, यह line M है, अगर L, M पे perpendicular है, तो इसकी symmetric बननी चीए, पे perpendicular होगी, symmetric है, अब यही हमारा answer होगा, लेकिन C option को और देख लेते हैं, अगर line L, M पे perpendicular है, यह L, यह M, line L, M पे perpendicular है, और M किसी तीसरी line, मानलो N पे perpendicular है, तो transitive के लिए हम चेक करते कि first वाली third पे perpendicular आएगी, क्या L और N पे perpendicular होगी, बिल्कुल नहीं होगी, यह तो parallel होगी ठीक है, तो transitive तो इसलिए नहीं होगा, तो option कौन सा आएगा, be option इसका right होगा, next जो question number third है, third में देखो क्या बल रुकिस ने, let capital N be the set of natural numbers, okay, N किसको represent कर रहे है, set of natural number को, and the function f such that end to end, जो function है, वो end to end define है, और वो किस relation के साथ है, fn equal to n plus 1, for all n belongs to capital N, then f is, आपको एक function रहे है, 2n plus 3, जहांपे जो small end है, वो कहां से बलों कर रहा है, set of natural number capital N से, ठीक है, तो वो जो function है, given function, वो surjective होगा, injective होगा, bisective होगा, या फिर इन में से कोई भी नहीं होगा, देखो तो surjective में हम क्या करते हैं, उस function को हम on to दिखाते हैं, ठीक है, injective के ल मतलब 11 भी हो जाए, और on to भी हो जाए, तो उसको bisective बोलेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले surjective क्या होता है, और injective क्या होता है, इनको देखते हैं, surjective बोले तो on to, injective बोले तो 11, तो इसको example के साथ ही मैं इसको clear करूँगा, तो यहांपे जो function है, वो हमको दिर रखे इस लिता हूँ, ठीक है, तो output मेरे को क्या मिलेगा, यहांपे क्या आएगा, यहांपे भी कुछ भी हो सकते है, 1, 2, 3, n, 2, n है न, मतलब domain n है, और उसकी co-domain भी n है, ठीक है, तो यहांपे कोई भी number होगा, natural set से, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and so on, ठीक है, यहां यहां भी कोई भी होगा, क्योंकि इसकी co-domain भी क्या है, set of natural number है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and so on, अच्छा, अगर मैं यहां से कोई एक element, domain से element इसमें put करता हूँ, ठीक है, तो मेरे को क्या मिलेगी, जो range है, वो क्या मिलेगी, इसकी, 2, 1, 2, plus 3, 5, 1 की mapping किसे होगी, 5 से होगी, ठीक है, अगर मैं 2 put करूँ तो 2, 2, 4, plus 3, 7, 2 की mapping 7 से होगी, 3 put करूँ तो 9 से, कहीं 9 भी होगा, इस type से, ठीक है, अच्छा, अब यह बोल रहा है कि यह function 1, 1 है, क्या, बिलकुल है, क्योंकि मैं आगे और बढ़ूँँगा, तो यहां पे जो element है, उनकी प्री, उनकी जो image आएगी, वो भी unique होगी, मतलब ए element के साथ image आएगी, किसी दूसरे के साथ नहीं आएगी, ठीक है, इसका मतलब यह 1, 1 तो है, ओके, 1, 1 हो गया, 1, 1 का मतलब, 1, 1 हमारे पास option है, ठीक है, इसने बोल रखा था न, executive है, तो executive हमको मिल रहे है, ओके, अब by executive भी तो हो सकते है न, अगर यह सर executive हुआ तो, तो on to हम check करेंगे, on to है या नहीं है, तो on to के लिए क्या करते हैं, जो यहाँ पर element बच रहे हैं, जो भी element है, इस वाले में, ठीक है, तो इसके जो भी element है, उन सभी की pre image इसमें बंजानी चीए, तो one की तो pre image नहीं है, two की नहीं है, three की नहीं है, four की नहीं है, और आगे जो भी even number आ मिल नहीं है, ऐसे eight भी नहीं होगा, ten आएगा, वो भी नहीं होगा, ठीक है न, अगर कोई भी एक ऐसा element बच जाता है, जिसकी pre image नहीं हो, तो वो फिर on to नहीं होगा, इसका मतलब यह सर्जेक्टिव नहीं है, सर्जेक्टिव नहीं है, तो फिर bysective भी नहीं है, क्योंकि byse number से real number में जा रहा है, और define by fx equal sin x, आपको function fx क्या दरख है, sin x दरख है, तो इसको मैं लिख लेता हूँ, fourth equation है, यह मेरे पास, fx equal sin x, okay, और जो दूसरा है, दूसरा हमको जो function मिल रहा है, वो z मिल रहा है, और वो किस तरी के से define है, zx equal x square, तो इसको भी मैं लिख लेता हू zx equal x square, अब इसने पूछा क्या है, देखो इसने पूछा है हमसे, f o z, fog हमसे पूछा है, ठीक है, f o z, कैसे find करेंग, देखो, f o z का मतलब क्या है, f o z का मतलब है, f of zx, okay, तो zx की value है मेरे पास, तो वो मैं put कर देता हूँ, f of zx, zx क्या है x square, अब इसकी इससे compare करो, तो x x के बदले मेरे को x square put करना है, ठीक है, तो क्या आएगा, sign x के बदले x square, यानि sign x square, तो sign x square देखते, कौन से option में आ रहा है, sign x square, c option में, तो c option इसका right होगा, बाकी next day वीडियो में नहीं करूँगा, next day मैं ही upload करूँगा, इसी वीडियो में सामिल करूँगा, क्योंकि DJ अचने के लिए, मैं यहां पर अभी वराम देता हूं, और सुबह में वीडियो बनाऊंगा, जो फिफ्टे केशन है, इसको देखते हैं, तो फिफ्टे केशन में हमको इसने क्या बोल रूख है, कोई एक फंक्षन है, जो एक फंक्षन में इसे प्रकार डिफाइन है, कि जो आपको fx दे रखे न, उसको y की इक्वल लेट करके, और फिर x को y की टर्म में फाइंड करते हैं, ठीक है, तो यही मैं यहां पर करने वाला हूँ, यहां पर हमको fx गिवन है, fx क्या दे रखा था, 3x माइनस 4, ठीक है, तो इसको मैं लेट कर लेता हूं, y की इक्वल, let y fx, ठीक है, अब fx की value पुट कर दो, 3x माइनस 4, ठीक है, तो यहां से x की value y की टर्म में फाइंड कर लो, तो यह आएगा y प्लस 4 अपॉन 3, किसके इक्वल, x की इक्वल, ठीक है, x की value आगी है y की टर्म में, मेरे को क्या फाइंड करने है, f inverse x है न, तो यहां से देखो, अगर मैं f को इदर ट्रांसफर करूँ, तो x की value किसके इक्वल आएगी, यहां से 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 x की value किसके इक्वल आएगी, यहां स x का inverse f inverse x चीए और यह आया क्या है f inverse y तो y को अगर मैं x से substitute करूँगा तो मेरे को f inverse x मिलेगा तो जहां पर y यह वहां पर x पुट कर दो तो f inverse x क्या हैगा x plus 4 upon 3 अब यह देखते हैं कौन सी option में हमको देखने को मिल रहे है आया क्या था एक बार फिर से देख लो x plus 4 upon 3 x plus 4 upon 3 पहले option में है तो यह इसका right answer होगा 6 को देखते हैं 6 में कि इसने क्या बोल रुख है let कोई एक function है जो की r to r में इस प्रकार define है कि जो f x वो क्या है x square plus 1 है 6 f x equal x square plus 1 ठीक है फिर इसने क्या पुछ है इसने पुछ है then pre image of 17 and minus 3 respectively यह नहीं 17 की pre image क्या होगी और minus 3 की pre image क्या होगी ओके इसका मतलब क्या है जो 17 है अगर मैं इसका diagram बनाऊ तो ऐसा कुछ होगा और इसने किसकी pre image पुछी है 17 की इसका मतलब 17 इसमें block करेगा ठीक है और किसकी पुछी थी minus 3 की पुछी थी इनकी pre image मतलब इसमें आपको value लेनी होगी इसकी pre image किसमें आएगी इस वाले में आएगी ना domain में आएगी ठीक है तो co domain का element आपको द्रखए और domain में उसकी pre image पूछ रहे है इसका मतलब क्या है जो output है वो 17 है output मतलब fx ठीक है तो fx की value जो हमको मिलेगी वो 17 आ रही है और दूसरे case में fx की value जो हमको मिलेगी वो minus 3 आ रही है तो पहले case में अगर fx की value 17 है तो यहां से x element क्या लूँ में यानि फिर मेरे को x की value find करनी होगी तो 17 को fx की बतले put करो 17 equal x square minus sorry plus 1 तो यहां से क्या आएगा x square equal 16 हो जाएगा इसका मतलब x क्या आएगा plus minus 4 ठीक है यानि जो 17 था इसकी pre image क्या है plus 4 और minus 4 ओके इस type से ठीक है दूसरा क्या था minus 3 minus 3 fx की value put करो minus 3 equal x square plus 1 तो यहां से x square अगर मैं find करो तो क्या आएगा minus 4 हो जाएगा यह तो impossible है क्योंकि square कोई किसी भी नमबर का square करें तो वो तो negative आता ही नहीं है ठीक है इसका मतलब इसकी कोई pre image नहीं होगी कोई pre image नहीं होगी प्लस 4 और minus 4 और जो 3 था उसकी pre image क्या है 5 है ठीक है तो यह option देख लो कौन सा आप से कौन समय चो रहा है 4 minus 4 और दूसरे वाले की मतलब minus 3 की 5 4 minus 4 5 C option इसका right होगा next जो 7th है 7th में इसने क्या बोल रख है 4 real numbers x and y कोई 2 real number है x और y define x, r, y x और y में कोई एक relation देरख है और वो क्या है if and only if x minus y plus root 2 is an irrational number यानि ये irrational number हो ये इसने relation देरख है हमको तब ये जो relation r है ये कैसा होगा इन तीनों में से ठीक है तो next page पर इसको solve करते है relation क्या था x minus y plus root 2 irrational हो जाना चीए ओके 7th relation किस टाइप से define है x minus y plus root 2 is an irrational number ठीक है तो जो पहला point था क्या reflexivity उसको check करते है reflexivity के लिए क्या करते है कोई भी एक element का उस खुद के साथ relation दिखाते है ठीक है a r a हम प्रूव करते है तो यहाँ पर अगर मैं x के बदले a y के बदले a put करूँ तो क्या आएगा या फिर आप ऐसा करो x r x ले लो a भी ना लेके x r x ले लेते है न यानि x का x के साथ relation बन जाना चाहिए ओके तो x तो x है और y क्या है y भी x है plus root 2 y भी x है ओके plus root 2 solve करो यह root 2 आया और root 2 कैसे है यह तो irrational है ठीक है और आना क्या चीए था वो irrational ही आना चीए था इसका मतलब reflex यह तो है दूसरा चेक करते है symmetric symmetric के लिए क्या करते थे symmetric के लिए अगर x y के साथ relate है यह हम लेके चलते थे कि x y के साथ relate है तो y भी x के साथ relate हो जाए यानि y का x के साथ relation बन जाए ठीक है तो इसको मैं कोई example से clear करूँगा अगर मैं x की value root 2 और y की value 2 लेता हूँ ठीक है देखो आपको x और y इस तरीके से लेने होंगे कि इसको satisfy कर जाए मतलब इसको satisfy कर जाए x और y के लिए तब हम prove करेंगे कि y और x मतलब पहला element जो हमने लिया था x वो y में और y x में change हो जाए तो उसकी लिए भी relation बन जाए मैं root वाले number की बात नहीं करा without root वाले ठीक है जैसे 2,3,4,5 अगरा है उनको आप लोगे तो उनके लिए ये relation हमेशा irrational बनेगा ठीक है तो कम से कम एक example आप ऐसा ढूंडो जो symmetric ना बने तो उसके लिए मैंने ये दो value लिए root 2 और 2 ठीक है root 2 minus 2 plus root 2 किसके लिए मैं चेक करा हूँ x,r,y के लिए बन रहे है ना relation बिल्कुल बन रहे है ये क्या हैगा minus 2 plus 2 root 2 जो की कैसा है irrational है और irrational है इसका मतब relation बन रहे है ठीक है यानि ये relation बन जाए ऐसा आपको example लेना है फिर इसके लिए हम prove करेंगे ओके तो अब मैं इसके लिए prove करता मतलब y की value तो x की value y बन रहे है ठीक है यहाँ पर देखो x पहले था यहाँ पर क्या है y पहले तो क्या लिखू मैं y की value y की value पहले ना तो इसको मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर 2 minus y y क्या है y यहाँ पर x की value है ना तो x की value क्या है root 2 और plus क्या था constant root 2 यह cancel आया क्या 2 और यह क्या है यह तो rational number है ठीक है यह rational आ गया लेकिन जो relation हम को given था वो क्या था irrational आना चीए इसका मतलब यह symmetric नही है ठीक है अब तीसरा जो point है transitive उसके लिए check करते है उसमें तीन element हम लेते हैं ठीक है relation क्या था एक बार मैं लिख देता हूँ x minus y plus root 2 irrational आना चीए था ठीक है तो यहाँ पे अगर x y के साथ relate है और y किसी तीसरे z के साथ relate है तब हमको prove करना होगा कि जो x है वो z के साथ relate हो जाए ठीक है तो यहाँ पे मैं x की value अगर root 2 लूँ y की value अगर 1 लूँ और z की value 2 root 2 लूँ तो यह दोनों satisfy हो रहे हैं से चेक करके देखो x r y बन रहे क्या x r y बनाओ x के root 2 minus y y के 1 plus root 2 क्या आया minus 1 plus 2 root 2 जो की rational है बिल्कुल बन रहे हैं अगर मैं बात करूँ y r z की तो y r z यहाँ पे y यहाँ पे z है ऐसा मान कि आप करो इसको न तो y के value के है y के value है 1 minus यहाँ पे क्या z y r z के लिए तो z के value के है 2 root 2 तो यहाँ पे लिखा मैंने 2 root 2 और plus constant root 2 solve करो के आएगा 1 minus root 2 यह कैसा है यह भी rational है ठीक है यानि इन दोनों के लिए यह example बिल्कुल से satisfy कर रहे है तो अब हम prove करेंगे कि इसके लिए भी यह satisfy हो अगर prove हो जाएगा तो यह transit हो जाएगा वरना नहीं होगा तो यहाँ पे और मैं क्या ले सकता हूँ मतलब y और z हो गया तो x और z के लिए मेरे को check करना है x r z x की value क्या है यह x की value यहाँ पे और y के बदले अब की बार z की value पूट करनी है ठीक है क्योंकि relation x r z है तो x की value पूट करो root 2 minus z z के z है 2 root 2 plus root 2 कितना आएगा 0 ठीक है और यह कैसा है यह तो rational है p by q form है अब उन्हें लेट कर सकते है अगर यह rational number आ गया इसका मतलब relation को satisfy नहीं किया तो यह transitive नहीं होगा तो हुआ कौन सा पहला पहला हो रहा है रिफ्लेक्सी हुए है तो 7th में रिफ्लेक्सी हुए यानि ए उप्शन इसका right होगा जो 8th है 8th में देखो क्या बल रुख है let t be the set of all triangles in the Euclidean plane and let a relation r on t be defined as a relate with b if a is concurrent to b अगर कोई एक triangle a b के साथ concurrent हो जहाँ पर a और b कहां से लिए गए है set of all triangles t से ठीक है then r will be r कैसा होगा ओके तो next page पर इसको देखते है यहाँ पर condition क्या रखी है relation क्या है a is concurrent to b वालाई ठीक है 8th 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 देखो यहाँ पर मैं दो triangle ले रहा हूँ ठीक है दो triangle बना रहा हूँ एक तो यह triangle और एक यह triangle और इसने बोल रखे है कि यह दोनो triangle congruent है ठीक है suppose पहले वाला जो triangle है उसको मैं a मान रहा हूँ यह triangle a है और यह triangle b है a और b congruent है ठीक है तो जो पहली condition होती है reflexivity की वो क्या कहती है खुद का खुद से relation कोई एक triangle रहा है जैसे कि a है तो यह खुद के ही congruent है क्या बिल्कुल है अगर इसी को आप इसी के उपर रखोगी तो पूरा cover कर लेगा each part इसके equal है चाहिए वो angle हो चाहिए वो side हो ठीक है तो reflexive तो है यह बात करो मैं symmetric की मतलब a b के साथ congruent है तो b a के साथ congruent होगा क्या बिल्कुल होगा congruent से महम क्या चेक करते है इनके जो corresponding parts है वो सारे के सार equal आने चाहिए angle angle की equal होने चाहिए और जो side है वो side की equal होने चाहिए ठीक है तो अगर यह इसके result हमको मिल रहा है relation मिल रहा है ठीक है तीसरा transitive यह दो अगर congruent है मतलब a b के साथ congruent है और जो b है वो किसी तीसरे triangle c के साथ congruent हो suppose यह triangle है ठीक है इसका नाम मैं दे देता हूँ triangle c okay a b के साथ congruent है और b c के साथ congruent है तब हम प्रूव क्या करते है कि यह भी इसके साथ congruent हो जाए congruent ही क्या है कि इसके सभी part इसके equal हो और इसके सभी part इसके equal है इसका मतलब इसमें और इसमें कोई फराक ही नहीं है तो यह दोनों भी कैसे होंगे congruent होंगे तो तीसरा भी satisfy हो रहा है अगर तीनों हैं तो उसको क्या बोलते हैं Equivalence relation यानि C option इसका right होगा Next जो किशन नंबर नहीं थे उसमें देखो क्या बोल रखेसने Consider the non-empty set consisting of children in a family and a relation are defined as A relate with B If A is a brother of B अगर A B का भाई है तो कौन सा होगा इन तीनों में से तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ Reflexivity की तो reflexive तो नहीं है क्यों? क्योंकि कोई भी एक बंदा खुद का भाई कैसे हो सकता है जैसे कि कोई एक है राकेस वो खुद का भाई कैसे होगा नहीं हो सकता तो रिफलेक्सिव तो नहीं है, दूसरा सिमेट्रीक की बात करता हूँ तो सिमेट्रीक में हम दो element लेके चलते हैं, जैसे कि Raakоз सचिन का भाई है तो अब इसकी सिमेट्री बन जाना चाहिए मतलब सचिन Raakaz का भाई होना चाहिए हो सकता है क्या हो भी सकता है नहीं भी हो सकता क्यों देखो इसके लिए तो ये बिल्कुल सही सैट हो रहा है अगर मैं बात करूं राकेस मोनिका का भाई है तो अब बताओ मोनिका जो कि एक लड़की है वो राकेस का भाई हो जाएगा क्या नहीं होगा ना सिस्टर होगी वो त ठीक है, symmetric नहीं है, अब तीसरा relation देखते हैं, अगर सचिन राकेस का भाई है, और राकेस मोनिका का भाई है, तो सचिन मोनिका का भाई बनेगा की नहीं बनेगा, बिल्कुल बन रहे है, ठीक है, अब यहाँ पर जो है ना, यह last candidate, यह male भी हो सकते है, female भी हो सकते है, ठीक है, लेकिन, सुरू के दो हम satisfy हो जाएं, ऐसे हम relation लेके चलते हैं, यह दोनों लड़के होने चीए, ठीक है, तब ही यह इसका भाई है, और यह इसका भाई बनेगा, तो यह इसका भाई बन जाएगा, ओके, तो इसका मतलब क्या हुआ, यह दोनों satisfy हैं, तो तीसरा case satisfy हो रहे है, ट्रांसेटिव है, ठीक है, तो क्या-क्या नहीं था, रिफ्लेक्स है नहीं था, सिमेट्रिक नहीं था, ट्रांसेटिव था, तो इसमेट्रिक बट नोट सिमेट्रिक, बी ओप्शन इसका राइट होगा, ए क्यो नहीं है, सिमेट्रिक बोल रहे हैं, तो ए नहीं होगा, यह यह बोल रहा है, symmetric भी नहीं, transitive भी नहीं, transitive तो है, यह बोल रहा है, last के दोनों उनेची, दोनों तो नहीं है, only transitive है, तो भी option इसका right होगा, ठीक है, जो 10th है, 10th में क्या बोल रहा है, इसने, the maximum number of equivalence relation of set A equal 1, 2, 3R, यह जो set दे रखा है, इसमें maximum number of equivalence relation क्या हो सकता है, ठीक ह यह हम से पूछे, तो यहाँ पर एक relation, एक set दे रखा है, 1, 2, 3, तीन element उसके, तो सबसे पहले मैं equivalence relation बोल रहा है, तो वो कब होगा, जब वो तीनों को satisfy करे, मतलब reflexive भी हो, symmetric भी हो, और transitive भी हो, ठीक है, तो पहला relation मैं ले सकता हूँ ना, R1, 1, 1, 2, 2, 3, 3, यह तीनों र दूसरा relation लो, R2, तो R2 में मैं क्या ले सकता हूँ, यह तीनों तो include होंगी, 1, 1, 2, 2, 3, 3, अगर मैं 1 को 2 के साथ लो, तो symmetrical भी होना चीए, मतलब 2 को 1 के साथ भी लेना पड़ेगा, ठीक है, अगर मैं बात करू, relation R3 की, यह कै, यह भी तो तीनों relation है, symmetric भी है, transitive भी हो, और reflexive भी है, अगर मैं तीसरा relation लिखू, तो क्या लिखूँगा, 1, 1, 2, 2, 3, 3, अब की बार में ले रहा हूँ, 1, 3, अगर मैं 1, 3 लोंगा, तो उसके साथ 3, 1 भी लेना होगा, ताकि वो symmetric भी हो, ओके, अच्छा, चोथा relation क्या बन सकता है, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 1 को तो मैंने 2 के साथ, और 3 के साथ, दूसरे और तीसरे relation में represent कर दिया, अब की बार में 2 और 3 को लेता हूँ, न, 2, 3 है, तो क्या होना चीए, 3, 2 भी होना चीए, तो ये जो R4 है, ये भी कैसा बन जाएगा, equivalence relation बन जाएगा, R5 और क्या ले सकता हूँ, और तो कुछ नहीं, तो इनको सामिल करने वाले सभी points ले लूँगा, मैं, मतलब, 1, 1, 2, 2, 3, 3, उसके बाद, 1, 2, और उसके साथ ही 2, 1 हो जाए, अगर 1, 3 है, तो 3, 1 भी मिले, अगर 2, 3 है, तो 3, 2 भी मिले, ठीक है, इसके अलावा तो और कोई बनेगा नहीं, तो यह कितने relation होगे, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, number of, maximum number, इसने maximum बोल रुखा था था ना, maximum number of equivalence relations, equal, कितने relation हाई, 5, ठीक है, अब यह देखो कौन सी option में हमको देखने को मिल रहे है, 5D option इसका right होगा, ठीक है, 11th को देखते है, 11th में इसने क्या बोल रुख है, if a relation are on the set, 1, 2, 3, okay, कोई एक relation है, r, वो 1, 2, 3 में, be defined by 1, 2, relation हमको क्या दरख है, 1, 2, जो की इस set पर है, 1, 2, 3 पर है, तो यह जो r है, यह कैसा होगा, reflexive होगा, symmetric होगा, या transitive होगा, या फिर कोई भी नहीं होगा, ठीक है, अगर मैं बात करूँ reflexive की, तो खुद के साथ relate करते हैं, माना, अगर मैं element यहां से, इस set से, एक element एक ले रहा हूँ, 1 ले रहा हूँ, तो 1, 1 के साथ relate होना चीए, तो 1, 1 के साथ तो ही नहीं, अगर मैं 2 को ले रहा हूँ, तो 2, 2 के साथ नहीं है, इसका मतलब reflexive नहीं है, symmetric की बात करूँ, तो symmetric के लिए, अगर 1, 2 के साथ relate है, तो 2 का relation 1 के साथ हाना चीए, मतलब 2, 1 भी होना चीए था, वो इसमें नहीं है, तो यह symmetric भी नहीं है, ट्रांसेटिव के लिए क्या करते हैं, अगर 1, 2 के साथ relate है, और 2, 3 के साथ relate है, तो हम दिखाते थे, 1, 3 के साथ relate है, एक बर फिर से बता रहा हूँ, 1 अगर 2 के साथ relate है, इस set की बात करूँ, 2, 3 के साथ relate है, यह हम लेके चलते थे, तब हम प्रूव करते थे 1, 3 के साथ रिलेट होगा लेकिन यहाँ पे हमको बस यही मिला हुआ है दूसरी कंडिसन ही नहीं है तो इसको ट्रांजिटिव बोलेंगे फिर से बोल रहा हूँ अगर आपको ट्रांजिटिव के लिए दो केस लेके चलते हैं तो और तीसरे को प्रूव करते हैं लेकिन आपको दो गिवन केस नहीं मिल रहे न एक ही केस मिल रहे है तो उस केस में हम उसको ट्रांजिटिव बोलते हैं ठीक है तो बी ओप्शन इसका राइट हो जाएगा next जो 12 थे 12 में इसने क्या बोल रुख है let us define a relation in r as a relate with b if a is greater equal b then इन तीनों में से कौन सा होगा अगर मैं बात करूँ किसी एक element suppose 3 की तो वो जो 3 है ना वो 3 से बड़ा हो सकता है क्या नहीं हो सकता लेकिन यहापे equal का symbol भी है ना लेकिन 3 3 के बराबर तो है खुद का खुद से relation देख रहा था मैं ठीक है इसका मतलब reflexive है reflexive है अगर मैं बात करू symmetric की तो symmetric के लिए symmetric को छोड़ो अभी transitive की बात कर लो transitive में अगर मैं बात करू 7 की 7 जो है वो 6 से बड़ा है बिल्कुल है ठीक है equal वाले case नहीं है आपकी बार बड़ा वाला case है तो इसको अटा दो इस relation को तो satisfy कर रहे न ठीक है दो point सामिले इसी में एक greater वाला एक equal वाला तो यह satisfy हो रहा है और फिर हम दूसरा case होर लेते हैं कि जो 6 है वो 5 से बड़ा हो ओके तब हम प्रूव करते है कि जो 7 है वो 5 से बड़ा आना चाहिए तो 7 5 से बड़ा होता है बिल्कुल होता है यहनि transitive भी है ठीक है transitive भी आ रहा है अब बात करो मैं symmetric की symmetric में दो element हम लेते हैं इसमें तो 3 लिए थे उसमें दो लेंगे क्या अगर मैं बात करो 4 की और 2 की तो जो 4 है वो 2 से बड़ा है बिल्कुल है तो क्या 2 4 से बड़ा आज आएगा यह तो नहीं आएगा और equal आएगा equal भी नहीं आएगा य डी option इसका नहीं होगा तीसरा देखो सी option symmetric है symmetric नहीं है transitive अच्छा symmetric not बोल रहा है ठीक है symmetric, transitive but not reflexive, reflexive नहीं बोल रहा है यह भी गलत है इसमें देखो reflexive है, transitive है, not symmetric symmetric, symmetric नहीं है बी option इसका right होगा equivalence क्यों नहीं है क्योंकि symmetric नहीं है तीन और जरूरी थी इसके लिए 13 को देखते हैं यह आपको सेट देख है यह आपको relation देख है तो आर कैसा होगा देखो सबसे पहले reflexivity की check करते है तीन element है तो 1 का 1 के साथ है 2 का 2 की साथ है 3 का 3 के साथ है reflexive है, okay, बात करूं मैं symmetric की, तो symmetric के लिए क्या करते हैं उसकी symmetry बन जाना चाहिए अगर मैं एक element ले रहा हूं 1,2 तो क्या 2,1 है मेरे पास 2,1 तो नहीं है इसमे, ठीक है कम से कम एक ऐसा मेरे को pair बन गया ना 1 मिल गया ना यहां पे relation में जो की उससी condition को satisfy नहीं करा कि इसको अगर 1,2 के साथ relate है तो 2,1 के साथ relate नहीं है तो वो symmetric नहीं होगा ठीक है आप और भी check कर सकते हो लेकिन एक से ही पता लग गया तो बस यह मानलो की symmetric नहीं है ठीक है तो ए option इसका right होगा ठीक है अगर मैं transitive को चेक करूँ तो transitive के लिए जैसे 1,2 के साथ relate है इस से अगला के है 2,3 के साथ relate है तो हम क्या प्रू इसने the identity element for the binary operation star, यहां पे star हो रहा है ठीक है तो यहां पे मैं star बना देता हूँ, यह star बना हुआ था, ठीक है, define on, यह कै क्यो, set of rational number, लेकिन यह कह रहा है कि 0 उससे बिलोंग नहीं कर रहा है, okay, 0 को छोड़ कर, as a operate with b, तब आपको output क्या मिल रहा है, a b upon 2, for all a b belongs to this set, ठीक ह इस domain से बिलोंग कर रहा है, a और b, दोनों element, okay, तो हमको identity element की value find करनी है, ठीक है, identity element होता क्या है, तो उसकी definition देखते हैं, अगर identity element, जिसको हम e से represent करते हैं, 14th कीश नहीं, उसको किसी भी element के साथ अगर operate करवाते हैं, suppose a के साथ करवाते हैं, ठीक है, a operate with e लिखो, या e operate with a ल जाना चाहिए, okay, तो यहां पर हमको a operate with b करते हैं, तो output क्या मिल रहा था, a b upon 2 मिल रहा था, तो अगर मैं a को e के साथ operate करवा हूं, या e को a के साथ operate करवा हूं, तो क्या हैगा, यहां पर b की value क्या है, e है ना, तो जाहां पर b है, वहां पर e put कर दो, a into e upon 2, ठीक है, अच् इसको मैंने a के equal लिखा है, वापस, जिसके e को जिसके साथ operate करवा रहे था, वही element आजाना चाहिए, ठीक है, तो यहां से e find करेंगे, तो क्या आएगा, a to cancel हो गया, मतलब बना गया, कटके, और e to इदर आजाएगा, ठीक है, इसका मतलब e की value क्या आ रहे है, 2 आ रहे है, identity element to c option है, तो c option इसका right होगा, ठीक है, 15th question में इसने बोल रहे है, if the set a contains 5 elements, set a में 5 elements है, और set b में 6 elements है, तब हमको number find करने किसका, 11 and on to mapping, from a to b, okay, तो a में कितने element है, 5 और b में है 6 elements है, ठीक है, 15th question है, number of element in set a is 5, and number of element in set b is 6, ठीक है, तो इसको मैं डाग्राम बना कर फिर explain करता हूं, तो डाग्राम मैं बना लिया है, जिसमें, जो set a है, उसके पाथचे element पहने ले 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 ले, a, b, c, d, e, और जो element, जो set b था, उसके 6 element है, मैंने मान ले 1, 2, 3, 4, 5, 6 है, ठीक है, तो यहां पे अगर मैं बात करो, पर 1, 1 होने की, तो 1, 1 के लिए क्या condition थी, यहां पे जो element है, उनकी, ये जो code domain वाले element है, एक के साथ image बननी चीए, जैसे कि इसकी image बन गई है, इसकी इससे बन गई है, इसकी इससे बन गई है, और इसकी image इससे बन गई है, ठीक है, तो ये 1, 1 तो हो गया, लेकिन नहीं, फिर ये 1, 2 क्यों नहीं हहा, क्योंकि 1, 2 के लिए, जो, B में element है, उन सबी की pre image, ए में होनी चीए, ठीक है, तो इसकी pre image नहीं है, फोर ऐसा element है, इसकी pre image नहीं है, तो ये 1, 1 है, अगर ये इन्टू है, ठीक है, अगर ये इन्टू है, तो, वन, यहां पे साथ फंक् जैसे कि ये डाइग्राम दूसरा है, अब अगर मैं इसको ओन्टू दिखाता हूँ, तो ओन्टू के लिए क्या करना था, जो B के एलिमेंट है उन सभी की प्री इमेज ए में बन जानी चाहिए, ठीक है, A की इमेज 1 से बना दी, B की 2 से बना दी, C की 3 से बना दी, 4 से बना दी, D की 3 से बना दी, E की 5 से बना दी, और 6 की इन में से किसी X से और बना दी, तो अब ये on to तो हो गया क्योंकि B के जो भी element है उन सभी की pre image मेरे को मिल रही है लेकिन फिर ये one one नहीं है ये on to तो है क्यों क्योंकि B के जो भी element है उन सभी की pre image बन रही है on to तो है one one क्यों नहीं है क्योंकि C एक ऐसा element है domain A से जिसके दो image बन रही है 1-1 नहीं है, ठीक है, तो यह 1-1 नहीं होगा, इसका मतलब ऐसा मेरे को कोई भी function नहीं मिल रहा, जो इसको satisfy करें, ठीक है, तो कितने number आएंगे ऐसे mapping के, 0 number आएंगे, ठीक है, तो 0 मतलब C option इसका write होगा, अब देखतें 16th को, 16th में देखते हैं, 16th में क्या बल रहा है, इसने A और B, then the number of a surjection from A to B, okay, number of surjection पूछा है, surjection मतलब on to functions, ठीक है, तो next page पर इसको देखते हैं, A में कितने element है, N है, B में 2 element है, A और B, okay, यह खिश्य नमबर है, 16th, number of element in set A is N, and number of element in set B is 2, 2, और यह दो क्या थे, A और B थे, ठीक है, तो अगर मैं बात करूँ, total number of function की, total number of functions, तो वो क्या होता है, यह अमने formula पढ़ रख है, जो B में element है, उनका number, और उसके exponent कर दो, number of element in set A, मतलब, B में element कितने है, 2, और A में N, तो 2 rise to power N, इसके total number of functions बनेंगे, यह कैसे आया, तो इसको एक बर diagram से clear कर देता हूं, जैसे कि यह set A है, और यह set B है, ठीक है, B में 2 element थे, A और B, और A में N element थे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on, up to N, ठीक है, तो A के लिए कितने choice हैं, तकि function बन पाए, यह A इससे भी mapping कर सकता है, इससे भी कर सकता है, मतलब A के लिए 2 चोईस है, B के लिए, मतलब 2 के लिए, इसके लिए भी 2 चोईस है, 1 के लिए 2 थी, 2 के लिए भी, ऐसे 3 के लिए भी 2 चोईस आएंगी, इन से मैपिंग कर सकता है, इसकी भी 2 चोईस, every element 2 चोईस, ठीक है, तो total number of function क्या आएगा, 2 multiply, 2 multiply, 2 raise to power n आएगा, तो total number of function मेरे को मिल गया है, ठीक है, तो उसको मैंने यहां पे लिख दिया है, total number of functions इक्वल 2 raise to power n, अच्छा, अब जो total number of functions होता है, वो होता है, number of onto functions, plus number of into functions, तो इसको मैं क्या लिखू, number of onto, जिसको हम सरजक्शन बोलते हैं, number of सरजक्शन, यानि onto functions, ठीक है, plus number of into functions, ठीक है, यह किसको रिप्रेजेंट करेगा, total number of functions, और वो कितने है, 2 raise to power n है, ठीक है, अगर मेरे को number of into functions, यह मेरे को मिल जाता है, तो यह मैं find कर पाऊंगा, तो into functions कितने आएंगे, वो कैसे find करें, तो उसके लिए next page पर चलते हैं, तो यहाँ पे into functions के लिए, देखो, यह मालो set A है, यह set B है, A में element थे N, 1, 2, 3, 4, 5, 6, up to N, और यहाँ पे थे दो element A और B, तो into function कब होगा, जब उसकी range को domain के not equal आए, रेंज को domain के equal नहीं आने चाहिए, यानि डेफिनेशन की बात करें, तो B में कम से कम एक ऐसा element बनना चाहिए, अगर आपका function A to B है, तो B में कम से कम एक element ऐसा बचना चाहिए, जिसकी pre image एमेना मिले, ठीक है, इसी का तो मतलब है, कि जो range है, वो co domain के equal नहीं, ठीक है, देखो, अगर मालो, ये जो भी element है न, इन सभी की image A के साथ आ रही है, इन सभी की image A बन रही है, सभी की, N element थे उन सभी की, तो B बच गया न, तो ये कैसा होगा, into होगा, क्योंकि definition में हमने पढ़ा था, कि B जो है, उसमें कम से कम एक element ऐसा होना चाहिए, जिसकी pre image इसमें सामिल नहीं हो, और इसकी, अगर मैं बात करूं, तो यहां पे range के आ रह co domain मेरे को क्या मिला, A, B मिला, ठीक है, अब देखो ये दोनों equal है क्या, ये equal नहीं है, इसका मतलब ये कैसा है, ये into function है, ठीक है, या फिर ये भी तो हो सकते है, 1, 2, 3, 4, जो भी N element है, A में, और B में दो element थे, A और B, अब की बार इन सभी की जो image है, वो B पे बने, किस पे B पे बने, तो A element B का एक ऐसा रह गया, small A element, जिसकी pre image A में नहीं है, तो ये भी कैसा है, ये भी into है, क्यों, क्योंकि याँपे जो small B है, वो तो range है, ठीक है, और code domain का है, ये पूरा है, तो range और code domain equal नहीं है, इसका मतलब क्या हो गया, ये into function हो गया, तो number of into function कितने है, एक य ये और एक ये, दो function मेरे को मिल रहे है, ठीक है, अब ये, जो value आई मेरे पास, number of into function, इसकी value क्या है, 2, और number of onto functions, ये तो मेरे को find करने है, तो इसको मैं क्या लिखू, number of transactions equal to rise to power n, अब यहां से मैं find कर पाऊँगा, number of transactions, कितना आएगा, 2 rise to power n minus 2, अब ये option चेक करते हैं, कौन साम को मिल रहे, 2 rise to power n minus 2, भी option इसका right होगा, next, जो question number 17 है, 17 भी इसने बोल रुक है, कि कोई एक function है, जो r to r में इससे प्रकार different है, जो fx है, वो 1 by x की equal है, for all x belongs to r, जो भी x है, वो सारे r से बिलोंग कर रहे हैं, तो एक element 0, वो भी तो r से बिलोंग करते हैं, अगर मैं x की value 0 लेता हूँ न, x equal 0, ठीक है, तो 0 पर function क्याएगा, x की value 0, put कर up 1 by 0, no defined, तो d option इसका right हो जाएगा, next देखते हैं, 18 को, 18 है, 18 में इसने बोल रुक है, कोई एक function है, f में जो कि r to r में है, और fx आपको रेख़ए 3x square minus 5, और zx भी आपको रेख़ए, x upon x square plus 1, तब आपको both निकालना है, z of आपको निकालना है, ठीक है, fx के 3x square minus 5, 18 थी कीशन है, fx आपको गीवन है, 3x square minus 5, और zx है, वो भी आपको गीवन है, वो किया है, x upon x square, x upon x square plus 1, फिर आपको gof निकालना है, x square plus 1, ठीक है, एक बार fx चेट कर लेए, तो plus 5 है या minus 5 है, minus 5, okay, z of fx, इसका मतलब यह है न, z of fx, तो fx की value है मेरे पास, fx की value के है, 3x square minus 5, ठीक है, अब देखो इसके इससे compare करो, z x के बदले यह put कर दो, यहाँ पर, ठीक है, 3x square minus 5, upon, यहाँ भी x के बदले यह bracket वाली value कर दो, 3x square minus 5, यह तो मैंने x की value की, उसके उपर power 2 है, power 2 और 7 plus constant बने है, उसको लिखा, तो क्या आएगा है, यहाँ पर, 3x square plus 5, plus नहीं, minus है, तो इस plus को अटाओ, minus करो, 3x square minus 5, upon, अब इसको expand कर दो, तो क्या आएगा, 9x rise to power, कितनी, 4, minus 2 यह भी करो, 5, 3, 15, 2, 30, x square, और क्या आएगा, प्लस 25 और यह प्लस 1, plus 26, ठीक है, चेक करो कौन सा option मिल रहे हैं था, 3x square minus 5, उपर है, 3x square minus 5, और नीचे के आ रहे है, 9x4 minus 30x square plus 26, 9x4 minus 30x square plus 26, यह option इसकर रही हो साएगा, जो 19th question है, 19th question में इसने बोल रखे है, which of the following functions from Z to Z, यानि set of integers, ठीक है, domain और codomain दोनो set of integers से बलोंग कर रहे हैं, और bisection, ठीक है, कौन सा function, A, B, C, D, 4 function आपको रहे हैं, bisection होगा, मतलब, जो 11 भी हो, और जो on 2 भी हो, ठीक है, तो पहला जो है, fx equal x cube, इसको चेक करता हूँ मैं पहले, Z to Z है न, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर minus के भी काफी नमर होंगे, जो की चल के आ रहे हैं, suppose मैंने यह आप से लिखे, minus 4 से, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, and so on, ठीक है, इसमें इसमें भी यह integer है, Z to Z है न, को दो मिन भी क्या है, Z है, ठीक है, तो यहाँ पर कहीं होगा, minus 5 होगा, minus 4 होगा, minus 3 होगा, minus 2 होगा, minus 1 होगा, 0 होगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on, ठीक है, तो function आपको क्या देर रख ए, x cube, अगर मैं इसका cube करता हूँ, minus 4 cube, तो क्या हैगा, minus 4 cube करूँगा मैं, तो क्या मिलेगा मैं, मैं रखो, minus 64, यहाँ कहीं होगा minus 64, ठीक है, minus 3 की cube मैं करता हूँ, तो क्या हैगा, minus 3 की cube करूँगा, तो minus 27, इसमें कहीं होगा, okay, minus 1 की cube करता हूँ, तो क्या हैगा, minus 1 की cube, minus 1, 0 की cube, 0, 1 की cube, 2 की cube, 8, ऐसे आगे और मिलते जाएंगे, ठीक है, यानि, एक element की image A की आ रही है, मतलब 1 बन तो ये है, ठीक है, अगर मैं बात करूँ on 2 की, तो on 2 के लिए क्या करना होगा, इसमें जो element बच रहे हैं न, कम से कम एक ऐसे element है क्या, जिसकी pre image इसमें सामिल नहीं हो, बिल्कुल है, कौन है वो, अब वो देखो, कौन है, देखो, जैसे मैंने 2 की cube की, 7 आया, 1 की cube की, 1 आया, तो इनके बीच में ये जो number आ रहे हैं न, इनकी pre image नहीं है, ए में, ठीक है, ऐसे ही minus वाले की, जो बीच में बच रहे हैं, इनकी pre image नहीं है, तो कम से कम, एक या, बहुत से element मेरे को मिल गए, जिनकी pre image इसमें सामिल नहीं है, इसका मतलब ये क्या नहीं है, on to नहीं है, one one तो था on to नहीं है, अगर ये on to नहीं है, तो इसका मतलब क्या हो गया, फिर ये bisective नहीं है, ठीक है, bisection इसका available नहीं होगा, तो firstage of function था, वो गलत हो गया, अब इसको बाद में देखेंगे, क्योंकि answer यह ही है, मैं इनको solve करके बता देता हूँ, ये क्यों नहीं है, c को देख लो पहले, 2x plus 1 को, 2x plus 1, ठीक है, तो यहाँ पर element क्या, same वो ही, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, and so on, और यहाँ पर क्या होंगे, ऐसी, आपको z से लिन है न, minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, वगरा, ठीक है, अब यहाँ पर देखो, अगर मैं x की value, suppose, minus 3 पुट कर रहा हूँ, तो minus 3 into 2, minus 6, plus 1, minus 5, क्या पुट किया, मैंने, minus 3 पुट किया, उसकी में इस क्या आई, minus 5 आई, ठीक है, minus 2 पुट करूँ, तो क्या एगा, 2 to the 4, minus 4, plus 1, minus 3, ठीक है, अगर मैं minus 1 पुट करता हूँ, तो क्या आएगा, minus 1 पुट करने पर minus 1 मिलेगा, 0 पुट करूँ, तो 1 मिलेगा, plus 1 पुट करता हूँ, तो 3 मिलेगा, ठीक है, होगा इसमें कहीं 3, उससे मैं चो जाएगा, लेकिन जो, even नमबर आ रहे हैं, जैसे minus 4 है, minus 2 है, 2 है, 4 है, ठीक है, इनकी pre-image इसमें सामिल नहीं है, ठीक है, तो इनकी pre-image इसमें सामिल नहीं है, तो ये on to नहीं है, और on to नहीं है, तो ये bisective नहीं होगा, ये bisection नहीं होगा, ठीक है, तो यहाँ पे bisection C भी नहीं है d को और देख लो फिर भी को देखेंगे d क्या है x square plus 1 ठीक है तो यहाँ पर जो भी element है जैसे minus 2 minus 4 minus 3 minus 1 0 1 2 3 4 इस टाइप से यहाँ भी ऐसे कुछ होंगे minus infinite to plus infinite ठीक है और integer की बात हो रही है तो पूरी-पूरी नमबर होंगे जैसे minus 9 minus 8 minus 7 minus 6 minus 5 minus 4 minus 3 minus 2 minus 1 0 plus 1 2 3 4 ठीक है अगर मैं x की value minus 2 put करता हूं तो क्या हैगा 4 plus 1 5 यानि positive इसमें इसका square plus 1 positive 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 सारे positive आएंगे ठीक है तो यह negative element काफी बच गे जिनकी premise सामिल नहीं है और होना क्या चाहिए था कम से कम एक element अगर इसका ऐसा बचता है जिसकी premise इसमें सामिल नहीं हो तो वो on to नहीं होगा अगर यह on to नहीं है तो फिर यह by section नहीं है ठीक है तो d इसलिए by section नहीं होगा d वाला तो यह भी कट हो गया बात करें b की तो b है x plus 2 अब b को देखो x plus 2 यहां पर देखो होगा minus 5 minus 4 minus 3 minus 2 minus 1 0 1 2 3 4 5 and so on ठीक है ऐसे पीछे की तरफ भी होँगे यहां पर minus क्या put करो minus 3 minus 2 minus 1 0 1 2 3 4 5 6 and so on ठीक है अगर मैं x की value minus 2 put करता हूँ तो क्या आएगा minus 2 plus minus 5 put करता हूँ तो minus 5 plus 2 आ गया minus 3 minus 4 पर क्या आएगा minus 2 आएगा minus 3 पर क्या आएगा minus 1 यहनि 2 plus करते चलो इसमें इसमें plus 2 करो इसमें plus 2 करो ठीक है 4 5 इसके सारे element आज आएगे और पीछे चलेंगे तो और आएगे क्योंकि infinity तक है और यह भी तो infinity तक है ठीक है इसका मतलब यह one one भी है एक element की एक element के बीके एक element के साथ ही में जा रही है domain की एक element की code domain के एक element के साथ ही में जा रही है मतलब one one है ठीक है one one हो गया तो अब on to check करते है on to कैसे चेक करें इसमें ऐसा कोई भी element बचेगा यह जिसकी प्रेमेंज इसमें ना हो सभी की प्रेमेंज मिलेगी ठीक है तो इसका मतलब x cube plus 5 f inverse x आपको चेक करने है ठीक है तो लेट क्या करते है fx को y fx equal y ओके तो fx क्या था x cube plus 5 x cube plus 5 को मैंने y लिख दिया अब मेरे को x की value find करने होगी y की term में x cube क्या आएगा y minus 5 x क्या आएगा y minus 5 rise to power 1 upon 3 अब यहां से देखो जहां पर आपने लेट क्या था वहां से अगर मैं f inverse y find करो तो x की value आ रही है x किसकी equal आ रहे है f inverse y की equal equation first और second की compare करोगी यह दोन equal तो यह दोनों भी equal यहनि f inverse y आ गया मेरे पास क्या y minus 5 rise to power 1 upon 3 लेकिन यह तो f inverse y है मेरे को क्या चीए f inverse x चीए तो y को x से substitute कर दो तो यहां पर क्या आएगा x minus 5 rise to power 1 upon 3 x minus 5 y rise to power 1 upon 3 b option इसका right हो जाएगा next जो question number twenty first test में देखो क्या बोल रूख है कोई एक function है f जो की a to b में define है और जो function है z वो b to c में define है और यह दोनों bisective functions है ठीक है मतलब bisective का मतलब क्या है कि यह जो function है यह one one भी है और on to b है ओके ऐसे यह जो जी है यह भी one one भी है और on to b है one one ओनी का मतलब क्या है कि set a से कोई भी element अगर मैं लूँ तो उसकी unique image बन जानी चाहिए b के elements के साथ यानि एक element की a की image बननी चाहिए unique image बननी चाहिए तो वो one one होगा one one है क्योंकि bisective बोल रहा है ठीक है अगर हमें बात करूं on to की तो on to में हम क्या चेक करते रहे कि जो b में element है न उन सभी की pre image एक element के साथ बन जानी चाहिए मतलब इन सभी की image इसमें बन जाए कोई भी element ऐसा ना चुटे जिसकी pre image इसमें ना हो इसका मतलब क्या है कि इसकी जो range है न वो co domain की equal हो जाए ठीक है तो अब की बार मैं co domain को range बोलूँगा क्योंकि range और co domain equal है क्योंकि function on to भी था न बार मैं co domain को range बोलूँगा इस question में ठी इसके equal होगा तो इसको diagram से समझते है diagram मैंने बना लिए तो यहाँ पर आपको देखो f defined था a to b में z defined था b to c में gof inverse हमको find करने है तो मैंने तीन set लिए a b और c तो a जो set था जो f function था वो a to b में था b to c में z था ठीक है gof मेरे को find करने है sorry gof inverse तो अगर मैं बात करूँ gof की z z o f k to वो कहां से कांगर कैसे चेक करते हैं कि कौन सा function कांगर मैं बात करूた की तो सबसे पहले को फोर्त होते है एप ओपरेत होगा इसमे गोजा मतलब क्या है पहले f को अपरेट और यह चेए ना तो सो में तो एक यह बहा दो में Hep का domains क्हला बहुताए यह domain होती है ये co domain लेकिन यह पर मैं range बोलूगा तो यह domain है और यह क्या range है तो f का domain f का domain है a two f to operate हो गया अब z operate होगा तो z जो है उसकी range ठीक है तो z की range क्या है यह to z का domain है और यह z की range बनेगी इस question के लिए जिसको co domain भी बोलते हैं ठीक है लेकिन यहाँ पर code domain range equal है तो gof a to c में define होगा लेकिन मेरे को क्या find करने है मेरे को तो find करने है z of f inverse हाना तो ये कहां से कहां define होगा यानि इसका reverse तो c to a हो जाएगा c to a ठीक है तो gof a to c और z of f inverse c to a अब option चेक करते कौन काम पर define है z of तो होगा नहीं क्योंकि z of कहां से कहां define था z of a to c और मेरे को चाहिए क्या gof inverse वो तो c to a define है तो c to a जो result देगा वो option रख लेंगे हम ठीक है तो ये तो cancel हो गया miss equal नहीं है ओके एक option cancel हो गया f or z की अगर मैं बात करूं तो f or z का मतलब क्या है देखो ये कहां से कहां define होगा f or z का मतलब पहले z operate होगा तो पहले जो operate हो रहे है ना उसका domain लो तो z का domain लो z का domain क्या है z function b to c था तो इसका domain क्या है b या यानि ये b से और जाएगा किस में Z तो operate हो गया अब F operate होगा तो F की range बाद में जो operate होता है उसकी range लेते हैं तो F की range क्या है? B, यानि ये B to B define रहेगा ठीक है? तो B to B, है के ये B to B? ये भी नहीं है, तो F उ Z जो था वो भी cut हो जाएगा second भी cut हो गया, अगर मैं बात करूँ Z inverse of F inverse की कहां से कहां define होगा, ठीक है तो Z inverse Z कहां से कहां था? B to C, तो Z inverse कहां से कहां आएगा? C to B, ये हो गया C to B C to B है क्या? लेकिन मेरे को तो दोनों का off निकालना है, Z inverse of F inverse इस पर चेक करना है, तो F inverse निकालो पहले F क्या था? A to B में तो F inverse क्या आएगा? B to A B to A एक बार देख लो Z inverse of F inverse इथा ना Z inverse of F inverse, ओके? तो Z inverse of F inverse कहां से कहां define होगा? तो यहां पर देखो पहले operate होगा F inverse तो F inverse की मेरे को domain देखनी है F inverse की domain क्या है? B और B to कहां तक? Z inverse की range Z inverse की range है B B to B यह तो B to B नहीं है इसका मतलब यह C option भी इसका cut होगा तो बच्चा क्या? A यह इसका right होगा अब यह क्यो right होगा? वो भी देख लो F inverse of Z inverse F inverse of Z inverse देखो F inverse of Z inverse की आएगा? इसका मतलब क्या है? पहले operate हो रहे है Z inverse तो Z inverse जो पहले operate हो रहा है उसकी domain देखते हैं तो Z inverse की domain देखो Z inverse की domain क्या है? C यह dot है define करें न C2 अब operate कौन होगा? F inverse तो बाद में जो operate होता है उसकी range देखते हैं F inverse की range क्या है? F inverse की range है A हाना? तो C to A और यह क्या था? C to A ही दे रहा था result go of inverse तो यह और यह equal है हाना? Z of inverse किसकी equal? F inverse of Z inverse यहनी first option इसका right हो जाएगा ओके next देखते हैं 20 second 20 second में आपको F inverse पूछा है F inverse की value find करनी है हाना? किसकी equal आएगा? अगर Fx आपको 3x plus 2 और 5x minus 3 दे रख़ा है तो ठीक है? तो Fx को में लेख लेता हम पहले 3x plus 2 उपर है Fx equal 3x plus 2 upon 5x minus 3 5x minus 3 कौन सा था यह? 20 second ठीक है? तो F inverse निकालने के लिए हम लेट करते हैं जो Fx से वो y के equal हो जाए ठीक है? ओके? तो इसको मैं y की equal लेता हूँ यानि 3x plus 2 upon 5x minus 3 equal y अब क्या करना होगा? मेरे को x की value y की term में find करनी है तो क्या लिखो इसको? 3x plus 2 equal y को इन दोनों से multiply कर दो यानि 5y minus 3y 5y इसके साथ x भी है 5xy, x हो रहाएगा इसके साथ x वाली term को एक तरफ कर लो यानि 3x minus 5xy और यह इदर आएगा तो negative हो जाएगा 2 negative 2 और यह already negative है 3y यहाँ से मैं x common लेता हूँ तो क्या आएगा? 3 minus 5y और इदर क्या है? मैं minus sign common ले लेता हूँ तो 3y plus 2 हो जाएगा अब अगर मैं x से find करूँ तो x क्या आएगा? minus 3y plus 2 और नीचे क्या आएगा? नीचे आएगा 3 minus 5y लेकिन मैंने इसका minus नहीं लिखा मतलिब यहाँ से भी मैंने minus common ले लिया तो वो minus common लोगा तो इसको cancel कर देगा तो बच्चे का minus common लेने के बाद और वो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ 5y plus 3 x की value मेरे को y की term में मिल चुकी है ठीक है? मेरे को क्या find करने है? f inverse x यहाँ से देखो क्या मिलेगा? अगर मैं f को इधर transfer करूँ तो मेरे को मिलेगा x equal f inverse y हाणा? तो x की value क्या है? यह value यहाँ पर substitute करते है 3y plus 2 upon 5y plus 3 equal f inverse y यह तो f inverse y है मेरे को क्या चीए था? f inverse x सी यह था तो अगर मैं f inverse x से find करूँगा तो y को x से substitute करना होगा यानि 3x plus 2 और नीचे y के बदले x लिख दो 5x plus 3 ठीक है? अब देखो यह 5x और यह plus 3 ओके? एक यह mistake और यह mistake क्या? जब मैंने minus sign common लिया था तो यह तो positive और यह negative हो गया था न? तो यहाँ पर plus नहीं minus आएगा ठीक है? यहाँ पर plus नहीं minus आएगा इस plus के बदले क्या करोगी? minus करोगी अब इससे compare करो 3x plus 2 3x plus 2 5x minus 3 5x minus 3 मतलब fx आगया तो finally हमको result क्या मिला? जो f inverse x आया वो वापस से वो ही function बन गया fx की equal आगया यह करसर इदर नीजा पारा मैं नीचे लिख देता हूँ fx ठीक है? f inverse x fx की equal आगया चेक करो कून सा option है? f inverse x equal fx first option इसका right होगा चो 23rd के शनने इसमें आपको बोल रखाएगी कोई एक function है जो यहां से यहां तक define है और function आपको दो restriction के साथ रखी है ठीक है? अगर x irrational है तो x आएगी function की value और अगर x irrational है तो 1 minus x की equal होगा ठीक है? तो f of fx क्या होगा? यह हमको find करने है देखो f of fx होते क्या है किशे नमबर कौन से है? 23rd है 23rd f of fx का मतलब क्या है? इसका मतलब है f of fx ठीक है? अच्छा तो यहां पे जो function है na fx वो दो तरिक्के से द्रख्खे है क्या? x अगर rational है तो x is rational ठीक है? और 1-x कब? जब x कैसा है? rational है ओके तो यहां पे जो fx है उसको मैं दो पार्ट में solve कर सकता हूँ na अगर मैं इसको rational लेके solve करूँ तो function क्या आएगा? x आएगा ठीक है? तो मेरे को f of fx की value क्या मिलेगी? f of function क्या रहा है? x की equal तो fx यानि x ही बनेगा और fx क्या है? जब x rational हो तो उसकी value x आ रही है अगर मैं बात करू irrational की यानि second case जब मैं इसको irrational लेता हूँ ओके irrational लोंगा तो जो fx है वो क्या बनेगा? 1-x तो यहां पे 1-x put करो f 1-x ठीक है? अच्छा 1-x ठीक है? solve करो इसको 1-1 cancel minus minus plus आया क्या? x मतलब इस case में भी x आ रहे है इस case में भी x आ रहे है और x कैसा था? जब x का बार रहा था? जब x कैसा था? rational था हमको हर बार मतलब चाहे x rational हो चाहे irrational हो output कैसा मिल रहे है? x की equal आ रहा है ठीक है? तो option देखते है constant है क्या? नहीं है constant अरे ये कैसे हो गया 1 plus x आया? नहीं आया यहाँ पर कुछ लो चाहे इसमें 1 को आप x मिलेगा एक में आपको x मिलेगा ठीक है? function की value कैसी आ रहे थी मेरे को? मेरे को कैसे मिल रहे थी? चाहे वो rational हो चाहे irrational हो मेरे को output x मिल रहा था दोनों में ठीक है? तो ये दोनों option में एक option ऐसा होगा जिसमें x आएगा ठीक है? वो right होगा next 24th को देखते है 24th में बोल रख है कि कोई function है जो 2 से ज्यादा के लिए define है और real set है ठीक है? be the function define fx equal x square minus 4x plus 5 तब इस function की range हम से पूछी है ठीक है? fx क्या x square minus 4x plus 5 24th fx हमको मालूम है क्या दरख है? इसने x square minus 4x plus 5 ठीक है? इसको मैं y के equal let कर लेता हूँ let y equal fx तो x की value y की term में क्या आएगी? y equal x square minus 4x plus 5 ठीक है? y equal इसको मैं perfect square में change कर दो तो क्या बनेगा? x minus 2 all square plus 1 इसको transfer कर दो y minus 1 x minus 2 इसके रट हैंगे root हो जाएगा इदर आके plus हो जाएगा यनि x की value क्या आएगी? y minus 1 root के अंदर और plus 2 हो जाएगा अच्छा अब देखो y क्या था? fx था ना तो y कब possible है? ये root real number में कब आ सकता है? जब y की value क्या लू में? कम से कम 0 तो बनेगे और ये 0 कब बनेगा? root के अंदर वाला जब मैं y की value 1 लू? ओके? और positive भी होना चीए positive का जब 1 से बढ़ी लू? 0 या 1 या 1 से बढ़ी value ठीक है? तो इस पर ये define होगा y क्या था? fx था? यानि fx की value क्या है? या तो 1 या 1 से जादा इसका मतलब अगर मैं interval format में लिखू तो 1 भी सामिल है और 1 से बढ़ी value कितनी भी हो सकती है? ठीक है? ओके? तो ये interval देख लो आप 1 to not define sorry infinite 1 to infinite b option इसका right हो जाएगा next जो 25 था है इसमें आपको बोल रखे कोई एक function है जो natural to real में define है और fx आपको ये दरख है zx ये दरख है ठीक है? और zx जो है मतलब z functions जो है वो किस से किस में define है q to r में ओके तो मतलब rational to real number में तो इसने zx भी दरख है x plus 2 z of f 3 by 2 आपको find करने के लिए इसने बोल रखे है तो करते हैं find given information को मैंने space पर लिख लिए है ठीक है? z of fx अगर मैं find करना चाहूं g of fx तो वो क्या आएगा? z of fx fx क्या है? 2x minus 1 upon 2 ठीक है? तो अब यह जो zx है इसमें x के बतले यह value put करो तो यह आएगा 2x minus 1 upon 2 और plus 2 lcm लेके solve करो यह 2 है lcm आएगा 2 यानि 2x minus 1 plus 4 solve करो 2x और कितना? plus 3 upon 2 लेकिन मेरे को यह value किस पर find करनी है? यह मेरे को 3 upon 2 पर find करनी है तो यहाँ पर x वहाँ पर 3 upon 2 put कर तो यहाँ पर मैं 3 upon 2 put कर रहा हूँ तो cancel हो जाएगा क्या हैगा? 3 3 plus 3 is 6 6 upon 2 3 ठीक है? check option 3 किस में आ रहा है? none of these तो d option इसका right हो जाएगा जो question number 26 है इसमें आपको function दिरख है और वो अलग-अलग restriction पर define है ठीक है? इसने value पूछी है f minus 1 f 2 f 4 इनको add करे तो क्या हैगा? okay देखो f minus 1 के equal x की value minus 1 के equal है? इन में से किसी में? नहीं है तो 1 से छोटी इन में देखो यह तो 3 से बड़ा बता रहा है यह 3 हो सकता है यह 1 से 3 के बीच में तो मेरे को x square लेना होगा और अगर मैं 1 से छोटा लू तो मेरे को यह मिलेगा हाना? तो यहां पे x की value minus 1 put करूँ minus 1 के लिए कौन सा? यह तो 3 से बड़ा बता रहा है नहीं लूँगा यह 1 से 3 के बीच नहीं लूँगा एक से छोटा एक से छोटा बिलकुल मिल सकता है इसमें minus 1 तो इसमें मैं x की बदले minus 1 put करूँगा तो क्या आएगा? minus 1 into 3 minus 3 plus f2 2 किसमें blow कर रहा है? एक से 3 में आ रहा है न तो इसमें मैं x की value 2 put करूँगा तो 2 square 4 ठीक है plus f4 4 मतलब 3 से बड़ी value वो उपर वाले में तो 4 into 2 8 कितना आया? 8 plus 4 12 12 minus 3 9 यह नि ए option इसका right हो जाएगा ठीक है? next जो 27 थे इसको देखते है f आपको r to r में given है और given function क्या है? fx equal 10x fx को मैं y let कर लेता हूँ ठीक है? let fx equal y तो fx क्या है? 10x 10x equal y तो x क्या है? 10 inverse y आया ठीक है? अच्छा अब यहां से अगर मैं find करूँ x की value तो क्या हैगी? ओ इदर कर सम्द नहीं जा पा रहा तो इदर मैं लिख देता हूँ x की value क्या हैगी? f inverse y हाणा? तो x की value क्या है? 10 inverse y ठीक है और इदर क्या है? f inverse y ओके? तो मेरे को क्या find करने है? f inverse 1 f inverse 1 तो y के बदले 1 put कर दो f inverse 1 equal y के बदले 1 put करो तो क्या हैगा? 10 inverse 1 10 inverse 1 का मतलब क्या है? pi by 4 ठीक है? तो यह answer भी सही है लेकिन अब यह 10 inverse 1 मतलब कितने पर आ सकता है? कहने का मतलब यह कि 10 में 1 कितने पर आता है? यह जरूर नहीं pi by 4 पी आए third quadrant में भी आता है मतलब pi प्लस करके तो यहाँ पर भी option देखो n pi प्लस pi by 4 n pi का मतलब क्या है? n कहां से बलोग कर रहा है? z से बलोग कर रहा है यह नि set of integer से बलोग कर रहा है मतलब 2 pi हो 3 pi हो 4 pi हो 5 pi हो कुछ भी हो odd pi हो चाहे even pi हो 1 pi हो चाहे कुछ भी हो तो अगर मैं 2 pi, 4 pi, 6 pi even pi प्लस कुछ करता हूँ तो 1st quadrant में जाऊंगा 1st quadrant में भी यह positive होता है ठीक है? यहनि वहाँ से भी मेरे को value मिलेगी और अगर मैं 3rd quadrant में आता हूँ तो भी 10 positive होता है यहनि odd pi 1 pi, 3 pi, 5 pi, 7 pi ठीक है? odd multiple of pi उन पर अगर मैं value पुट करता हूँ तो भी मेरे को क्या मिलेगा? 10 inverse 1 f inverse 1 के equal मिलेगा यहनि n pi प्लस pi by 4 मेरा option right होगा ठीक है? तो यह थे आपके MCQs Thank you